हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, महाराष्ट्र के पूर्व होम मिनिस्टर Anil Deshmukh को, जैसा कि आप जानते हैं, बॉम्बे हाई कोर्ट ने बेल ग्रांट कर दिया है और इस बेल ऑर्डर को CBI ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है। दोस्तों, CBI ने ये जो अपना चैलेंज एप्लीकेशन है, इसमें कुछ स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स लिए हैं। पहला पॉइंट ये है दोस्तों, CBI ने कहा है कि बॉम्बे हाई कोर्ट ने इस आधार पर बेल ग्रांट किया था कि सचिन वाजे के बयान के अलावा कोई और ऐसा रिकॉर्डेड बयान नहीं है जिससे ये साफ होता है कि Anil Deshmukh ने वसूली के लिए इंस्ट्रक्शंस दिए थे। तो यहाँ पर दोस्तों CBI का ये कहना है कि उनके पास सचिन वाजे के बयान के अलावा भी और फैक्ट्स हैं और सबूत हैं जिस पर उनका चार्जशीट बेस्ड है। तो उनका कहना है कि हाई कोर्ट ने यहाँ पे एक त्रुटि की है कि सचिन वाजे के बयान के अलावा उन्होंने और जो एविडेंस प्रोड्यूस किए थे, CBI ने एविडेंस प्रोड्यूस किए थे, उस पर गौर नहीं किया गया। ये दोस्तों CBI का पहला पॉइंट है। दोस्तों, बॉम्बे हाई कोर्ट ने यह भी कहा था कि Anil Deshmukh क्योंकि अब होम मिनिस्टर नहीं है, इसीलिए अगर उनको बेल ग्रांट किया जाता है तो वो जेल से बाहर निकल कर इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते हैं इन्वेस्टिगेशन को। लेकिन यहाँ पर CBI का ये कहना है कि Anil Deshmukh, ये सही बात है कि अभी होम मिनिस्टर नहीं है, लेकिन अभी भी उनका काफ़ी इन्फ्लुएंस है और इसीलिए वो इन्वेस्टिगेशन को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। दोस्तों, CBI ने यह भी कहा है कि क्यों सचिन वाजे का बयान एक स्ट्रॉन्ग सबूत के हिसाब से नहीं देखना चाहिए, क्योंकि सचिन वाजे भी एक इम्पॉर्टेंट एक आप कह सकते हैं विटनेस हैं और इसीलिए उनका बयान भी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इसके बेसिस पर भी बेल ग्रांट नहीं करना चाहिए था। यानी कि सचिन वाजे ने जो बयान दिया था Anil Deshmukh के खिलाफ, इसके आधार पर भी बेल नहीं ग्रांट करना चाहिए था बॉम्बे हाई कोर्ट को, ऐसा CBI का मानना है। दोस्तों, CBI ने यह भी कहा है कि आर्थिक अपराधों को अलग श्रेणी में रखना चाहिए और आर्थिक अपराधों के लिए जो पैरामीटर सेट होना चाहिए बेल ग्रांट करने के लिए वो अलग होने चाहिए और स्ट्रिक्ट होनी चाहिए। दोस्तों, अब देखना है कि सुप्रीम कोर्ट इस बेल चैलेंज एप्लीकेशन पर क्या फैसला सुनाती है और क्या Anil Deshmukh को रिहाई मिलती है या फिर उन्हें जेल में ही रहना पड़ता है। दोस्तों, आप बनेगा मेरे चैनल से, मिलता हूं अगले वीडियो में। Bye bye.